नमस्कार, मेरा नाम मनस्वी Tagra है। मैं कक्षा सातवीं डी की छात्रा हूँ। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। उस कहानी का नाम है बूढ़े पेड़ की समझदारी। एक नदी के किनारे दो पेड़ थे। उस रास्ते एक छोटी सी चिड़िया गुजरी और पहले पेड़ से पूछती है कि बारिश होने वाली है, क्या मैं और मेरे बच्चे तुम्हारी टहनी में घोंसला बनाकर रह सकते हैं? लेकिन उस पेड़ ने मना कर दिया। चिड़िया फिर दूसरे पेड़ के पास गई और वही सवाल पूछा। दूसरा पेड़ मान गया। चिड़िया अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी दूसरे पेड़ में घोंसला बनाकर रहने लगी। एक दिन इतनी अधिक वर्षा हुई कि इसी दौरान पहला पेड़ टूटकर पानी में बहने लगा। जब चिड़िया ने उस पेड़ को पानी में बहते हुए देखा तो कहा, जब तुमसे मैं और मेरे बच्चे शरण मांग रहे थे तो तुमने मना कर दिया था। अब देखो तुम्हारे उसी रूखे बर्ताव की सज़ा तुम्हें मिल रही है। उसका उत्तर पेड़ ने बड़े ही सहज भाव से दिया कि मैं जानता था मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरा शरीर कमज़ोर है और इस बारिश में मैं टिक नहीं पाऊँगा। मैं तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की जान खतरे में डालना नहीं चाहता था। वैसे मना करने के लिए मुझे क्षमा कर दो। यह कहते कहते पेड़ बह गया। तो हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमें किसी के इनकार को हमेशा उनकी कठोरता नहीं समझनी चाहिए। क्या पता उसके उसी इनकार से हमारा भला हो। कौन किस परिस्थिति में है, शायद हम न समझ पाए। इसीलिए किसी के चरित्र और शैली को उनके वर्तमान व्यवहार से न तोलें। धन्यवाद।